जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Indian airforce XY group नई भर्ती 2022 के बारे में। दोस्तों दोस्तों बम्पर भर्ती एयरफोर्स की तरफ से फिर से निकल गया है दोस्तों पूरे भारत में। और ये जो भर्ती होगा दोस्तों, मेल पहले इसमें ज़्यादा था लेकिन इस बार से फीमेल को भी ऐड किया गया है, यानी कि मेल और फीमेल दोनों के लिए भर्ती आई है airforce XY group के लिए। इस बार इसका जो ऑफिशियल शॉर्ट नोटिफिकेशन है वो आउट हो गया है और ऑनलाइन फॉर्म कब से फिलअप होंगे, एग्जाम कब से होने वाले हैं और इसका सिलेक्शन प्रोसीजर और जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, इस वीडियो में सब कुछ आप लोग को डिटेल में बताएंगे। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ऐसी अपडेट के लिए, साथ ही साथ एयरफोर्स के हर क्लास के लिए, ठीक है। तो चलिए चलते हैं एयरफोर्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे और आप लोगों को सब कुछ डिटेल में बताते हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं हम एयरफोर्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। उसके बाद नीचे आओगे, नीचे आने के बाद मेरे भाई यहाँ पर आप लोगों को शो हो रहा होगा जिसमें कि लाइनिंग लाइनिंग वाला शो हो रहा है। ये देखो, ये नोटिफिकेशन रिलीज हुए, ठीक है, जहाँ पे कि आप लोग देख रहे हो कि ए, ए, मतलब नवंबर 2022 for male and female candidate and online examination will be conducted in यहाँ पर मिड जनवरी 2023। ये आप लोग को शो हो रहा होगा लाइनिंग। एक बार चलिए अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सब कुछ डिटेल में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर एक बार मैं आपको समझाता हूँ क्या लिखा हुआ है। देखिए कि registration for star one by दो हज़ार तेईस बैच के लिए जो अभी नेक्स्ट वैकेंसी आएगी उसके लिए for Agniveer Vayu intake one by दो हज़ार तेईस will be open in first week of November 2022 for male and female candidate and online examination will be conducted in mid January 2023। For update you may follow our जो इनका वेबसाइट है ये Agnipath Vayu dot C D S C dot in पे। तो यहाँ पे आप लोग समझिएगा मेरे भाई कि आप लोग का जो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप जो हो जाए होना शुरू हो जाएगा फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर, यानी कि नवंबर के फर्स्ट वीक से आप लोग का क्या होगा दोस्तों, airforce XY group के लिए फॉर्म फिलअप हो जाएंगे, जिसमें कि मेल और पहले फीमेल नहीं थी तो इस बार से फीमेल को भी ऐड कर दिया गया मेरा भाई, ठीक है, यानी कि लड़की लोग भी एयरफोर्स का फॉर्म फिलअप कर सकती है, तो ये फीमेल का हो जाएगा। उसके बाद देखो कि एग्जाम जो आप लोग का ऑनलाइन कंडक्ट करवाया जाएगा वो आप लोग को जनवरी के मिड यानी कि पंद्रह से लेकर तीस जनवरी के बीच में आपको किसी भी डेट को हो जाए, याद रखना बीस के बाद ही आप लोग का ज़्यादातर एग्जाम हुआ है एयरफोर्स का, तो उस समय आप लोग का एग्जाम हो जाएगा। अभी से आप लोग देखोगे तो आपके पास टाइम नहीं, अगर आप लोग प्रिपरेशन करना चाहते हो तो कंटिन्यू अभी से प्रिपरेशन करो। शॉर्ट नोटिफिकेशन मतलब जारी हो गया है और इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, चलिए एक बार मैं उस पर भी डिस्कस कर देता हूं, जिससे कि जो भी नए हैं उनको पता चल जाए। ऐसे फुल नोटिफिकेशन आएगा तो मैं बता दूंगा और टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, टेलीग्राम को ज्वाइन जाके ज़रूर कर लीजिएगा हर अपडेट नोटिफिकेशन और स्टडी मटेरियल के लिए। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पर इसके लिए कितना पास होना जरूरी है, तो इसके लिए बारहवीं पास होना जरूरी है। बारहवीं पास हो तो इसका फॉर्म आप ईजिली अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले आप लोग समझिएगा बारहवीं में देखो कि इसमें दो कैटेगरी है, एक एक्स है दूसरा वाई है।
एक्स के लिए आप लोग के पास साइंस होना ज़रूरी है और वाई के लिए आप लोग के पास साइंस है या आर्ट है या कॉमर्स है, इन तीनों में से कुछ भी है, आप क्या कर सकते हो दोस्तों, फॉर्म को भर सकते हो सिर्फ वाई ग्रुप। लेकिन जिनके पास साइंस है वो एक्स को भी फिलअप कर सकते हो, वाई को भी फिलअप कर सकते हैं, यानी कि दोनों को फॉर्म फिलअप कर सकते, कोई दिक्कत नहीं होगा। देखो कि एक्स टेक्निकल है तो इसमें बहुत सारे मतलब कि जिनके पास ट्वेल्थ के अलावा अगर कुछ कोर्स कर रखे हैं टेक्निकल तो उनको बेनिफिट मिल जाएगा। जैसे इंजीनियरिंग में मैकेनिकल का हो गया, इलेक्ट्रिशियन का कुछ भी कर रखे हैं तो उनको एग्जाम में थोड़ा बेनिफिट मिलेगा जब मेरिट वेरिट बनेगा उस समय, ठीक है। लेकिन जो नहीं कर रखे कोर्स, सिर्फ ट्वेल्थ पास है, बारहवीं पास है, वो भी इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। बस टेंथ में, ट्वेल्थ में आप लोग का फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए बस, तब जाकर आप लोग इसका फॉर्म फिलअप करोगे। और इंग्लिश में भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अब चलिए हम लोग यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों, ये हो गया पढ़ाई। इसमें एज कितना है, एज की बात करें तो इसमें साढ़े सत्रह से, ठीक है, साढ़े सत्रह से आप लोग का जो होगा एज वो होगा कितना तक दोस्तों, वो होगा आप लोग का इक्कीस वर्ष तक। देखो पिछले बार क्या हुआ था, एज रिलैक्सेशन आप लोग को मिला था क्योंकि पिछले भर्तियाँ को कैंसिल कर दिया गया था, इसलिए दो साल का एज रिलैक्सेशन मिल गया था। तो साढ़े सत्रह से क्या कर दिए गए थे, तेईस वर्ष तक कर दिए गए थे उम्र, यानी कि तेईस वर्ष तक जो भी होगा उनका डेट ऑफ बर्थ उनका मतलब कि क्या होने वाला दोस्तों, आ, मतलब कि सब फॉर्म फिलअप कर देंगे। लेकिन इस बार ये रहेगा ये, और एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगा वो आप लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए, मैसेज कीजिएगा तो पर्सनली आपको मैं बता दूंगा क्या रहेगा, ठीक है, एग्जैक्ट डेट। बाकी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, ज़रूर रिप्लाई दूंगा, ठीक है। और आप लोग को ये हो गया एज के बारे में। अब देखो कि इसमें हाइट, हाइट शायद वन फिफ्टी टू सेंटीमीटर है इसके अंदर हाइट, ठीक है। तो ये हाइट हो गया आप लोग का। अब देखो कि ये सब मैंने अच्छे तरीके से आप लोग को क्लियर कर दिया कि हाइट क्या होगा, मतलब कि, और आप लोग का मतलब कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। अब देखो इसमें है कि आप लोग का पहले एडमिट कार्ड के लिए कोई परसेंटेज नहीं होगा, एडमिट कार्ड सबका आ जाएगा, ठीक है, एडमिट कार्ड के लिए परसेंटेज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दूसरा चीज़ है यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि एडमिट कार्ड आ गया तो आप लोग का ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा। ऑनलाइन एग्जामिनेशन के बाद आप लोग का क्या होगा, मतलब कि रिजल्ट आएगा। रिजल्ट में जिसका भी नंबर होगा भाई उनको बुलाया जाएगा क्या चीज़ के लिए दोस्तों, जीडी के लिए, यानी कि ग्रुप डिस्कशन उस्कशन होगा, वो सब कुछ क्लियर कर लेते हैं। पीएफटी होगा, पीएफटी उफटी क्लियर करने के बाद उनको मेडिकल वेडिकल होगा, मेडिकल में ग्रीन कार्ड मिल जाएगा तो फिर उनका पीएसएल जारी होगा। पीएसएल जारी होने के बाद दोस्तों फिर एक बार इनरोलमेंट लिस्ट लगेंगे, इनरोलमेंट लिस्ट में नाम आ जाएगा तब जाकर उनका ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो ये एक सिलेक्शन प्रोसीजर है एयरफोर्स ज्वाइन करने का। आई होप कि सब कुछ मैंने शॉर्ट में आप लोग को बता दिए। अब नेक्स्ट टॉपिक किस पे वीडियो बनाऊँ वो कमेंट करके जरूर बताइएगा, कुछ भी डाउट है तो। और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट और है कि जाके हमारे Second Channel को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब करो और सपोर्ट दिखाओ यार, बहुत अच्छे अच्छे वहाँ पर वीडियो आप लोग के लिए लेकर आ रहा हूँ अपने ब्लॉग वाले चैनल पे। तो लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हमारा vlogging channel का, जाओ या चैनल के होम पेज पे भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ऐड कर रखा हूँ तो जाके वहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियोज़ को देख सकते हो, सपोर्ट बना सकते हो, जैसे यहाँ पर आप लोग अपना सपोर्ट दिखाते हो। तो एक बार जाके जरूर चेकआउट करना। बाकी हम मिलते हैं एक और अच्छे अपडेट के साथ, अच्छे क्लास के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।